हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ चंदा, मेरे किचन में आप लोग का स्वागत है। आज हम लेके आए एक नया रेसिपी, मटर और आलू का सब्ज़ी। तो चलिए शुरू करते हैं। ठंडे के मौसम में बहुत ही टेस्टी होता है ये रेसिपी। तो देखिए, मैंने इधर आलू लिए हैं, आलू को इस तरह से काट लिए हैं और लिए है मैंने हरे मटर और लिया है मैंने प्याज। प्याज को हम बारी बारी काट लिए हैं, हम दो ठो प्याज लिए हैं और लिया है टोमेटो, धनिया का पत्ता, अदरक लहसुन का पेस्ट और सूखा मसाले में लिया है मैंने गोटा जीरा, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर लिया है मैंने और लिए है मैंने कस्तूरी मेथी और गरम मसाला, नमक और तेल। हम सरसों का तेल लिए हैं। तो देखिए कढ़ाई मेरा गर्म हो गया है, इसमें हम तेल डाल देते हैं फोर टीस्पून। आप लोग चाहे तो सादा तेल भी यूज कर सकते हैं। और इसमें दे देते हैं गोटा जीरा वन टीस्पून। आप इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो प्याज को थोड़ा भून लेंगे ब्राउन होने तक। नमक दे देती हूँ स्वाद अनुसार। नमक देके और थोड़ा भून लेंगे। तो देखिए ब्राउन हो गया है प्याज। अब दे देते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन को प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। अब दे देते हैं कटे हुए टोमेटो। बाकी दे देंगे सब सूखा मसाला जो लिए थे सब डाल दिए है मैंने। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा पानी ताकि मसाला टोमेटो अच्छे से पक जाए। अब इसे हम ढक के दो तीन मिनट पकाएंगे।
तो तीन मिनट हो गया है, ढक्कन को हटा देते हैं। तो देख सकते हैं, मसाला के साथ टमाटो अच्छे से पक चुकी है। मसाला से तेल भी निकल रहा है। मसाला एकदम अच्छे से रेडी हो गया है। देख सकते हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं आलू। आलू को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले के साथ आलू को इस तरह से दो तीन मिनट भुनेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे मटर, हरे मटर। नमक दे देती हूँ स्वाद अनुसार। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसे पाँच मिनट ढक के पकाएँगे। पाँच मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटा देते हैं। और एक बार इस तरह से हम ढक के पकाएँगे। अब दे देते हैं पानी। आधा बॉयल हो चुकी है आलू। और पानी दे के और पाँच मिनट ढक के पकाएँगे तो पूरा आलू एकदम अच्छे से बॉयल हो जाएगा। ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। तो पाँच मिनट हो गया है, ढक्कन को हटा देते हैं। आलू मटर अच्छी से बॉयल हो चुकी है। आलू भी अच्छे से बॉयल हो चुकी है। आप लोग को हाथ के तोड़ के दिखाती हूँ। तो देखिए, आलू एकदम अच्छे से बॉयल हो चुकी है। आलू को थोड़ा हल्का सा मैश कर देते हैं ताकि ग्रेवी थोड़ा गाढ़ा हो जाए। अब इसमें डाल देते हैं कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी डालने से इसका टेस्ट और भी अच्छा होता है। अब डाल देंगे गरम मसाले।
अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम गैस को बंद कर दिए हैं। तो सब्ज़ी मेरा बन के रेडी हो गया है। अब इसमें डाल देंगे बारीक काटे हुए धनिया का पत्ता। अगर मेरे रेसिपी आप लोग को पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। comment करने के लिए मत भूलिए। जो भी मेरे चैनल में नए आते हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। आप इसे रोटी चावल के साथ, पराठे के साथ खा सकते हैं।